अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका फिर से मैं स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल दुबई खबर यूट्यूब चैनल पे। तो साथियों, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, चैनल पे नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में मिलती रहे। तो साथियों, आज की वीडियो बहुत ही बड़ी दोस्तों दो खबरें आपको सुनाने वाला हूँ। एक जो खबर है बहुत ही बुरी खबर है और एक जो खबर है अच्छी खबर है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं अच्छी खबर से मैं शुरुआत करता हूँ। तो दोस्तों सबसे अच्छी खबर दोस्तों जो दुबई से आ रही है, पूरी पूरी दुनिया में दोस्तों रैंकिंग की जाती है। रैंकिंग के दौरान सबसे जो बेस्ट एयर, जो एयरपोर्ट होता है उस एयरपोर्ट में दोस्तों दुबई को नाम इस बार को चुना गया है। तो स्काईट्रैक्स की तरफ से दोस्तों अनाउंसमेंट किया गया है कि दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स को इस बार जो है एयरपोर्ट ऑफ द ईयर का अवार्ड से खिताब से नवाजा गया 2022 का। तो दोस्तों ये कल के दिन सिविल एविएशन के द्वारा भी अनाउंसमेंट किया गया था। तो जो भी लोग आप दुबई एयरपोर्ट में रहते हैं आप लोगों को पता ही होगा इसके बारे में, अब नहीं पता तो मैं आपको बता दे रहा हूँ, दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट को एयरपोर्ट ऑफ द ईयर का अवार्ड इस बार इस बार देकर सम्मानित किया गया। अगली अपडेट की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही थोड़ी बुरी खबर है साथियों, यूएई में जो दो शहरें हैं शारजाह और अबू धाबी, शारजाह और अबू धाबी की तरफ से अनाउंसमेंट कर दिया गया है कि Visit Visa को अभी टेम्पोररी प्रतिबंध लगाया जाता है, यानी बैन किया जाता है। अब दोस्तों ये बैन जो लगाया गया है पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश और नेपाल, ये चार देशों के लिए दोस्तों प्रतिबंध लगाया गया। Visit Visa के बारे में बात कर रहा हूँ मैं, वर्क Visa के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ। तो ये फिलहाल अभी टेम्पोररी प्रतिबंध लगाया गया है। अब ये कब ओपन होगा इसके बारे में कोई अपडेट नहीं है। जिनका Visit Visa एक्सपायर कर चुका हो उनका भी रेनुअल भी नहीं किया जाएगा। ये अनाउंसमेंट दोस्तों Dubai Government की तरफ से, यूएई गवर्नमेंट की तरफ से अनाउंसमेंट किया गया है। तो जो भी आप लोग वहाँ पे मैं आप लोग Visit Visa लेकर वहाँ पे जाने वाले थे, आप लोग के लिए बहुत ही बुरी खबर है क्योंकि Visit Visa को फिलहाल अभी टेम्पोररी बंद कर लिया गया है। अगली जो खबर दोस्तों आ रही बहुत ही बड़ी खबर है साथियों, आपको फीफा वर्ल्ड कप को लेकर मैं आपको बता देता हूँ। साथियों कल के दिन अर्जेंटीना और क्रोएशिया के बीच में मैच था जिसमें अर्जेंटीना ने क्रोएशिया को तीन जीरो से हरा दिया। वहीं पर आज के दिन फिर से मैच है मोरक्को और फ्रांस के बीच में। तो मोरक्को और फ्रांस के बीच में जो भी ये टीमें जीतती है तो अर्जेंटीना से ये फाइनल मैच खेलेंगी। तो दोस्तों सभी लोग ये चाह रहे हैं कि मोरक्को टीम जीत जाए क्योंकि ये पहली गल्फ कंट्री है, पहली अफ्रीकन कंट्री है और पहली मुस्लिम कंट्री है जो कि दोस्तों फीफा वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में पहुंचे। आप देखते हैं जो अच्छा टीम खेलता है वही टीम जीतेगी। तो ये कुछ दोस्तों खबरें थी, कुछ अपडेट्स थी जो कि दुबई से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोग को इसकी जानकारी हो सके। मिलते हैं साथियों नेक्स्ट वीडियो पर। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।